हेलो एवरीवन मैं हूँ सिम्मी और आपका मेरे चैनल आर्टफुल सिम्मी में स्वागत है तो आज का जो वीडियो है इसमें मैं तीन डियाईवाई बनाने वाली हूँ जो कि वुडन के वो डिस्पॉजबल स्पून्स होते हैं न जो इस तरह के होते हैं बस इनी से मैं ये डियाईवाई बनाऊंगी ये मेरे पास काफी इकठे हो गए थे तो मुझे आईडिया आया कि चलो क्यों ना मैं इनी से कुछ बनाऊं मतलब होम डिकोर आइटम तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगेगा तो चलिए फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं और वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना और बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना ताकि मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएं तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं हमारा फर्स डियाइवाई तो ये तीन नोट डियाइवाई के लिए मुझे चाहिए ये धेस सारे स्पून जो मैंने ले लिये हैं ये मैंने इदर उदर से कठे किये थे जैसे कि कभी खाना मंगाया तो स्पून रख लिये वैसे अब इनको मैं इसके अपर वाला साइड जो है उसको कट कर लूँगी और जो फर्स डियाइवाई है उसके लिए मुझे इस तरह के नाइन चाहिए तो मैंने नो कट कर लिये हैं क्योंकि ये मुझे तीन-तीन के पेर में यूज करने है तो इसलिए मैंने 9 कट कर लिये हैं और इसके बाद अब मैं newspaper से कुछ pipes बना रही हूँ और फिर इनको मैं black से color कर दूँगी तो ये pipes जो है कुछ मुझे 8-9 जो है पतली वली चाहिए और 3 जो है थोड़ी ठीक सी चाहिए अब इसके बाद मैंने ये गत्ता ले लिया है जो notebook बगरा में होता है न वो बला और उससे मैंने तीन half circle कट किया है और उनसे कुछ इस तरह की shape बना ली है और अब इसके बाद जो मैंने ये मोटी वाली pipes बनाई थी न तीन उनको ले लूँगी और उसमें से अब एक ले रही हूँ और एक के उपर मैं ये उपर वाली side में spoon को paste कर दूँगी इस spoon को उल्टा करके paste करना है और अब थोड़ा सा space छोड़के जो ये मैंने half circle वाली shape कट करी थी इसको paste कर रही हूँ और इसके बाद थोड़ी सी और space छोड़के ये दो spoons को कुछ इस तरह से मैं paste कर दूँगी जैसा कि वीडियो में आपको दिख रहा है अब जो लोग craft के वीडियो देखते है न वो तो ये shape देखके समझ गए हूँगे कि मैं क्या बना रही हूँ अब इनके नीचे की side में जो मैंने 2 spoon paste किये थे ना इनके back side में मैं एक लक़ी सी fix कर दे रही हूँ ताकि ये strong रहे हैं और निकले नहीं तो इस तरह से मैंने 3 बना लिये हैं और अब मैं इस तरह के pattern वाला cardboard ले रही हूँ जो कि normal cardboard के अंदर से easily निकल सकता है आप उपर वाली layer निकालेंगे तो ये निकल आएगा और उसको अब मैं जो उपर वाला spoon था ना उसके head पे इस तरह से paste कर दूँगी ये like पगड़ी का काम करेगा तो ये कुछ इस तरह से तिर्चा करके पहले एक side से लगाना है और फिर दूसरी side से लगाना है और फिर इसी cardboard का एक छोटा सा piece कट करके उसको मैं इस तरह से नीचे paste कर दूँगी और एक और छोटा सा piece कट करके उसको head के ऊपर paste कर दूँगी तो ये इसी तरह से तीनों मैं कर लेना है तो अब हम इसे करेंगे color तो color के लिए ये जो मैंने cardboard के pieces पे paste किया है ना इनको मैं blue कर रही हूँ और इनके face वगरा जो है उनको मैं black रख रही हूँ और बाखी dresses आप अपने according बना सकते हैं जैसो अभी जो भी color आपको अच्छा लगे तो मैं इसमें green, yellow और pink color यूज़ कर रही हूँ अगर bright color आप यूज़ करेंगे तो ज़्यादा अच्छा लगेगा तो अब इन पर color हो जाने के बाद मैंने same वो copy बले cover के गत्ते से मैंने ये 3 shapes cut कर ली है और अब इन shapes को मैं पहले color कर लूँगी तो color के लिए मैं इन पर yellow और brown color यूज़ कर रही हूँ तो अब ये सब अलग अलग पार्ट तो इनके बन गए हैं अब इनको assemble कर देंगे हम जिसका मैं वीडियो बनाना भूल गई या पता नहीं delete हो गया मुझे पता ही नहीं चला क्या हुआ तो अब इनके जो बाकी की pipes बची थी उनको मैंने इस तरह से paste कर दिया है और ये जो तीन, ये डोलक और बीना बनाई है उनको मैंने इस तरह से इसके साथ paste कर दिया है अभी सारा पेस्ट हो जाने के बाद इनको हम थोड़ा थोड़ा डेकोरेट कर लेंगे तो जिसके लिए मैं यहां पे कुछ डोर्ट्स लगा दूँगी कुछ डिजाइन्स बना दूँगी और बस तो यह सारे बंत हो गए लेकिन अब इनको किसी सिंगल इसमें फिक्स करना है तो इसके लिए मैंने क्या किया यह मेरे पास एक बॉक्स रखा था अगर आपके पास बॉक्स ना हो तो आप नॉर्मल कार्डबोर्ड भी ले सकते हैं जो कि तीन-चार कार्डबोर्ड के पीसिस आ आप एक साथ जोइन कर लें तो अब मैं इनको इसके उपर ब्राउन कलर कर रही हूँ और फिर इसकी साइट मैं थोड़ा बहुत डिजाइन बना लूँगी और इसके सेंटर में मैं तीन होल कर दे रही हूँ और फिर तीन पेपर की पाइप्स लेके इसके अंदर ये होल के अंदर इंसेट कर दूँगी और इसी मैं उनको इसके उपर पेस्ट कर दूँगी तो बस यह हमारा फर्स डियाइवाई कम्प्लीट हो गया तो चली फिर देखते हैं इसका फाइनल लुक झाल लुक सेकंड डियाइवाई के लिए भी मुझे ये स्पून के उपर वाले पाठी चाहिए और मैंने ये एक डिबा ले लिया है जो दिवाली पे बहुत मिलता है हमको रसगुलों के साथ और अब इन कटे हुए स्पून्स को मैं लेयर वाई लेयर इसके उपर इस तरह से पेस्ट करत जाओंगी राउंड शेप में अब ये सारा कंप्लीट हो जाने के बाद आप इसको एजिटीज भी छोड़ सकते हैं हैं बट मैं इसके उपर गॉल्डन स्प्रे कर रही हूं और स्प्रे हो जाने के बाद हमारा सेकंड डियाइवाई भी कंप्लीट हो गया तो है नहीं बहुत ज्यादा इजी और यह बहुत ही प्यारा दिख रहा था तो आप इसको किसी भी तरह से यूज़ कर सकते हैं पैन हो होल्डर भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं तो अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर करना और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना और बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना ताकि मेरे वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाएं तो चलिए बढ़ते हैं थर्ड डियाइवाई की तरफ तो थर्ड डियाइवाई के लिए हमें स्पून्स को कटने ही करना है उनको ऐस इस लेना है मैंने ये कुछ स् वाल हैंगिंग बनाएंगे तो इसमें ज्यादा कुछ एक्स्प्लेइन करने के लिए है नहीं तो आप वीडियो इंजोई करिए कर कि तो बनाएंगे तो इसमें ज्यादाना गर्ड वाल है भाल है तो यह सारे कंप्लीट हो जाने के बाद मैंने एक लक्री ले ली है जो मुझे बाहर पड़ी हो ही मिली थी और इससे मैंने कुछ धागे बांदी है और इनी धागों से मैं इन स्पून्स को हैंग कर दूँगी और यह हमारा ब्यूटिफुल सा वाल हैंगिंग बन गया प्राइब बन गया